नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की ताजा खबर। मैं हूं ज्योति राघव और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की चीन यात्रा के बारे में। कंगाल पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ एक बार फिर भीख मांगने के लिए चीन पहुंच गए हैं। चार जून से शुरू हुई पांच दिवसीय आधिकारिक यात्रा के दौरान उन्होंने बुधवार को अत्याधुनिक शहर शेनझेन का दौरा किया और निवेशकों की बैठक को संबोधित किया। पाकिस्तान के सरकारी समाचार एजेंसी के अनुसार अपने प्रवास के दौरान शरीफ शी जिनपिंग, प्रधानमंत्री ली क्यांग और अन्य नेताओं से मुलाकात करेंगे। इस दौरान वे पाकिस्तान-चीन संबंध और व्यापार कार्यक्रम में भी भाग लेंगे और चीन-पाकिस्तान आर्थिक गलियारा परियोजना पर काम कर रही है। प्रमुख चीनी कंपनियों के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों से बैठक करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो शहबाज शरीफ द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने, देश को आर्थिक संकट से उबारने के लिए सहायता के अनुरोध और निवेश की संभावनाओं पर चर्चा करने के लिए बीजिंग गए हैं। इन मुद्दों पर चर्चा के दौरान कई समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए जाने की भी उम्मीद जताई जा रही है। नकदी की कमी से जूझ रहा पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था गंभीर संकट का सामना कर रही है और उसने औपचारिक रूप से अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष से 6 अरब से 8 अरब अमेरिकी डॉलर के बीच राहत राशि मुहैया कराने का अनुरोध किया है। शेनझेन में निवेशकों की बैठक को संबोधित करते हुए शरीफ ने चीन के कर्मचारियों को उन पर बार-बार हो रहे आतंकी हमलों से पूर्ण सुरक्षा प्रदान करने का आश्वासन भी दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग-नवाज के नेता शरीफ ने मार्च में पार्टी के नेतृत्व वाली गठबंधन सरकार बनने पर दूसरी बार प्रधानमंत्री पद संभाला और पहली विदेश यात्रा के लिए चीन पहुंचे। पाकिस्तान चीन बिजनेस फोरम को संबोधित करते हुए शरीफ ने चीनी निवेशकों को हर संभव सुविधा प्रदान करने और पाकिस्तान में चीन के नागरिकों, परियोजनाओं और निवेशों की सुरक्षा का आश्वासन दिया है। उन्होंने कहा है कि उनकी सरकार ने पाकिस्तान में चीन के श्रमिकों की रक्षा के खातिर पूर्ण सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए विभिन्न कदम उठाए हैं।